Rasmalai खाना किस किस को पसंद है? तो rasmalai बनाने में भी ना छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं, अगर आप ध्यान रखें तो बिल्कुल परफेक्ट स्पॉन्जी rasmalai घर में बना सकते हैं। मुझे इसलिए बनानी पड़ी क्योंकि सुबह सुबह मेरा डेढ़ लीटर दूध, जो कि फ्रेश दूध था, I don't know कैसे फटा, लेकिन फट गया था, तो मैंने उसको बढ़िया से छान लिया था, साफ पानी से धो के उसका पनीर बना के रख दिया था। अब उसी फ्रेश बने पनीर से को मैंने छोटे-छोटे क्रम्बल करके तोड़ लिया है। और आज मैं ना एक टिप दे रही हूँ, मिक्सर का जार में आप यूज़ करिएगा। इसमें एक चम्मच मैंने कॉर्नफ्लावर डाला है, आप चाहे तो एक चम्मच कॉर्नफ्लावर और आधा चम्मच मैदा भी डाल सकते हैं कॉम्बिनेशन करके। उसके बाद बस पल्स मोड पे 10-20 सेकंड के लिए चलाना है बस। और फिर क्या करना है, एक प्लेट ले लीजिए, उसमें सारा मिक्सचर निकाल के आपको हथेली से मलना है। जो हमारी हथेली होती है ना, उससे आपको लगातार हथेली के नीचे वाले हिस्से से मलना है। हल्के हाथों से मलिए, बहुत ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है, लेकिन जितना अच्छा मलेंगे ना उतना बेस्ट रिजल्ट आपको मिलेगा। और बहुत बढ़िया से मलने के बाद आटा ऐसा लगने चाहिए, मैं आटा इसलिए बोल रही हूँ, ऐसे लगना चाहिए जैसे कि आपने किसी ने मैदा मार के रख दिया है, यानी कि मैदा गूंथ के रख दिया है। और ये सब करते करते मेरी बेटी भी स्कूल से आ गई थी, मैंने उसको बोला मैं आज कुछ बना रही हूँ उसके लिए rasmalai, तो बहुत खुश हो गई। जल्दी जल्दी मैं चेंज करके आती हूँ, उसको लगा तुरंत मिल जाएगी। तो इक्वल पार्ट्स में बॉल्स को डिवाइड कर लीजिए, बहुत छोटी छोटी बनाइएगा rasmalai बना रहे हैं तो। मैंने थोड़ी सी बड़ी रखी थी आ, क्योंकि ना घर के लिए ही बना रही थी, ऐसा कुछ स्पेशल नहीं था कि कोई आने वाला है तो मुझे बिल्कुल परफेक्ट स्मॉल साइज चाहिए हो। तो मैंने बहुत नॉर्मल बनाए थे, लेकिन ये भी फूल के डबल हो गए थे, तो ऐसे लग रहा था रसगुल्ले बन गए हैं। तो रसगुल्ले भी इसी तरीके से बनाए जाते हैं। बॉल्स बना के रख लीजिए, बॉल्स बनाते वक्त क्रैक नहीं आना चाहिए, बहुत अच्छे से मलना है। तब तक एक कढ़ाई में मैंने एक कप चीनी और तीन कप पानी का रेशियो लेके डाल दिया है। अब क्या करना है, जब तक चीनी मेल्ट ना हो जाए, पानी में बॉईल आएगा, गैस का फ्लेम अभी लो कर दिया है। और एक एक करके हम सारे अपने यहाँ पे जो हमने बॉल्स बना के रखे हैं ऐड कर देंगे इसमें। फिर पंद्रह मिनट के लिए हमको इसको पकाना होता है, बिल्कुल चलाना नहीं है, कुछ नहीं करना। और देखिएगा पंद्रह सोलह मिनट के बाद ना मैं बीच में चार पाँच मिनट के लिए ढक दिया था और बाद में ऐसे ही पकने दिया। फुल हाई फ्लेम पे आपको पकने देना है और बिल्कुल फूल के डबल हो जाएंगे। फिर इनको नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आने के लिए मैंने रख दिया है। अब क्या किया है, मैंने यहाँ एक लीटर फुल क्रीम मिल्क लिया है। इसमें हमने केसर डालेंगे, इलायची डालेंगे। तो अभी मैं केसर डाल रही हूँ और केसर भी ना दिवाली के बाद ना चीज़ें ख़त्म होने लगती है, पूरा ख़त्म हो गया था, बट जितना था उतना ऐड कर दिया। केसर को डालना है, दूध को बीच बीच में चलाते रहिए, यानी कि काढ़ना है, दूध पूरा रिड्यूस नहीं करना है। अगर मान लीजिए आपने एक लीटर चलाया है तो आपका पौन किलो हो जाना चाहिए, जिसको आप बोलते हैं सेवन फिफ्टी एम एल हो जाना चाहिए, मतलब पाव भर दूध कम हो जाना चाहिए, बस उतना, जस्ट हाफ नहीं करना है आपको।
उतना रिड्यूस करना है। और यहाँ पे केसर डाल दिया है, रोज़ पेटल्स डाल दी हैं और ड्राई फ्रूट की कतरन डाल दी है, पिस्ता और बादाम की डाली है और यहाँ मैं रोज़ पेटल्स डाल रही हूँ। आप चाहें तो बाद में केवड़ा का एसेंस भी डाल सकते हैं। मैं आज कोई फूड कलर का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, हल्का हल्का कलर केसर का आया है, उतना ही चलेगा, क्योंकि मैंने बोला ना घर के लिए ही बना रही हूँ। और देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं, बिल्कुल स्पॉन्जी हो रहे हैं। और दूध जब अच्छे से हमारा करीब कम हो गया था थोड़ा, तो मैंने इसको नॉर्मल कर लिया है, रूम टेम्परेचर पे आया, हल्का गुनगुना ही है। और मैंने एक एक करके सारा रस निचोड़ के अपने रसगुल्लों का इसमें डाल दिया है rasmalai का। उसके बाद मैं इसको रख दूंगी तीन साढ़े तीन घंटे के लिए सेट होने के लिए फ्रिज में। शाम के वक्त तीन साढ़े तीन चार घंटे हो गए थे बल्कि, और अब इसको निकाला है तो और इसको थोड़ा सा ड्राई फ्रूट की कतरन, आप सिल्वर वर्क, बहुत सारी चीज़ों से आप गार्निशिंग कर सकते हो, वो भी ज़रूरत नहीं होती है, आप चाहो तो करो चाहो तो ना करो। मैं वीडियो में आप लोगों को दिखाना इसलिए कर रही थी, वरना मेरा मन कर रहा था मैं ऐसे ही खा लूँ। तो हल्का सा मैंने इसको डेकोरेशन, इसका थोड़ी गार्निशिंग कर दी है, थोड़े से रोज़ पेटल्स डालूंगी और बहुत ही शानदार। आप चाहें तो इसमें येलो फूड कलर डाल सकते हैं अगर किसी स्पेशल ओकेजन के लिए बना रहे हो, अदरवाइज नेचुरल कलर ही ज़्यादा बेटर है। बहुत शानदार rasmalai बनी थी, angoori rasmalai भी बोल सकते हो आप इसको। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा।